जय श्री राम मित्रों, आपके अपने YouTube channel BhaktiRas पर आपका स्वागत है। दोस्तों, हिंदू धर्म में सावन या श्रावण मास को बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। इस महीने में भगवान भोलेनाथ की पूजा, आराधना का विशेष महत्व होता है। इन दिनों श्रद्धालु अपने सामर्थ्य के अनुसार भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए व्रत, उपवास, पूजन, अभिषेक, मंत्र जाप आदि करते हैं। जो व्यक्ति सावन के महीने में महादेव की पूजा करता है, उन्हें जीवन में सभी प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिल जाती है। शिवलिंग पर कोई भी चीज अर्पित करने या चढ़ाने से पहले ये जरूर जान लेना चाहिए कि भगवान भोलेनाथ की पूजा में क्या चढ़ाना चाहिए और क्या नहीं, अन्यथा शिवजी नाराज भी हो सकते हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि वो कौन सी 10 चीजें हैं जो शिवलिंग पर भूलकर भी नहीं चढ़ानी चाहिए। दोस्तों, यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। दोस्तों, आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। इसी आशा के साथ चर्चा आरंभ करते हैं। सावन में शिवलिंग पर न चढ़ाएं ये 10 चीजें। नंबर 1, हल्दी। हल्दी को माता लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। हल्दी का उपयोग मुख्य रूप से सौंदर्य प्रसाधन में किया जाता है, इसीलिए हल्दी को शिवलिंग पर नहीं चढ़ाते हैं। लेकिन साल में सिर्फ एक बार महाशिवरात्रि के दूसरे दिन शिव जी को हल्दी चढ़ाई जाती है, जब उनका विवाह हुआ था। नंबर 2, फूल। शिवलिंग पर केतकी, मदंती, केवड़ा, जूही, कुंद, शिरीष, कंद, अनार के फूल, कदम के फूल, सेमल के फूल, सारहीन, कठूमर के फूल, कपास के फूल, पत्रकंटक के फूल, गंभारी के फूल, बहेड़ा के फूल, तिनतिनी के फूल, गाजा के फूल, कैथ के फूल, कोष्ठ के फूल, कनेर, कमल और धव के फूल नहीं चढ़ाने चाहिए। और शिवलिंग पर लाल रंग के फूल भी नहीं चढ़ाते हैं। नंबर 3, मेहंदी। मेहंदी का उपयोग भी सौंदर्य प्रसाधन में किया जाता है और यह सुहाग का प्रतीक भी है, इसलिए शिवजी को यह अर्पित न ही करते हैं। नंबर 4, कुमकुम या रोली। कुमकुम और रोली भी शिवलिंग पर नहीं लगाई जाती है। यह विष्णुप्रिया लक्ष्मी और सुहाग का प्रतीक है, इसलिए इसे भी अर्पित नहीं किया जाता है। नंबर 5, तुलसी। तुलसी पहले वृंदा के रूप में जलंधर की पत्नी थी, जिसका शिवजी ने वध किया था। वृंदा इससे दुखी होकर बाद में तुलसी का पौधा बन गई थी, इसलिए भगवान शिव को उन्होंने अपने अलौकिक और देवीय गुणों वाले तत्वों से वंचित कर दिया। दूसरा, भगवान विष्णु ने तुलसी को अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार किया है, इसलिए भी शिवलिंग पर तुलसी नहीं चढ़ानी चाहिए। नंबर 6, तिल। कई लोग जल या दूध अर्पित करते वक्त उसमें काले तिल मिलाकर अर्पित करते हैं। तिल को भगवान विष्णु के मैल से उत्पन्न हुआ माना जाता है और इसे शनिदेव एवं पितरों को ही अर्पित किया जाता है, इसलिए इसे भगवान शिव को अर्पित नहीं किया जाना चाहिए। नंबर 7, चावल। कुछ मौकों को छोड़कर शिवजी को चावल भी अर्पित नहीं करते हैं, खासकर टूटे चावल तो भूलकर भी अर्पित नहीं करते हैं। नंबर 8, नारियल। शिवजी को नारियल या नारियल का पानी भी अर्पित नहीं किया जाता, क्योंकि हरियल को श्रीफल कहते हैं।
श्रीफल यानी कि लक्ष्मी माता का स्वरूप। माता लक्ष्मी को शिवजी को कैसे अर्पित कर सकते हैं? शिव पर अर्पित होने के बाद नारियल या नारियल पानी ग्रहण योग्य नहीं रह जाता है और शिवजी नाराज हो जाते हैं। नंबर नौ, शंख या शंख से जल। शंख भगवान विष्णु को प्रिय है। शिवजी ने शंखचूर नामक असुर का वध किया था, इसलिए शंख भगवान शिव की पूजा में वर्जित माना गया है। शंख को उसी असुर का प्रतीक माना जाता है जो भगवान विष्णु का भक्त था। नंबर दस, सिंदूर। शिव पुराण में महादेव को विनाशक बताया गया है। कारण ये है कि भगवान शिव वैरागी है और वैरागी लोग अपने माथे पर राख डालते हैं, सिंदूर नहीं। सिंदूर सुगाह का प्रतीक है। दोस्तों, आशा है कि हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना और इसी प्रकार की भक्ति कथाओं के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय श्री राम।